Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ट्राई सीरीज का जो तीसरा टी ट्वेंटी मैच होगा NAMIBIA vs NETHERLAND के बीच, इसके बारे में। देखिए, इस मैच के बारे में तो हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले कमेंट करके बताना कल किसने कितना विन किया, क्योंकि देखिए अगर मैं अपनी बात करता हूं, जो नेपाल और नीदरलैंड के बीच मैच हुआ था, मैंने विन किए थे छः लाख रुपए, और वही सेम टीम से जो मैंने आप लोगों को Telegram Channel पे दी थी। हो सकता है आपको यकीन नहीं हो रहा हो, तो मैंने अभी जस्ट रिजल्ट क्या है फिनिश हुआ है लीगली उनका, तो मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगा ताकि उन लोगों को ये पता लगे जो पहली बार इस चैनल पे आए हैं कि वो किस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, वो कितना विन करता है और आ, कैसी उसकी टीम होती है। ठीक है, सो जस्ट अभी मैच फिनिश हुआ है। अभी आपको बता दूं ये ट्राई सीरीज चल रही है और ट्राई सीरीज का भी आप जिस मैच की वीडियो देख रहे हो वो तीसरा मैच है। और अभी जो रिजल्ट अभी जो आप लोग देख रहे हो ना, ये दूसरे टी ट्वेंटी का मैच है जो नीदरलैंड और नेपाल के बीच कल हुआ था। ठीक है, तो देखिए मैंने छः लाख रुपए विन किए, लेकिन मेरा प्रॉफिट रहा था चार लाख आठ हज़ार का, सेम टीम से जो मैंने आपको Telegram Channel पे दी थी। और ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो पहली बार हमारे चैनल पे आए होंगे। तो मेरे भाई सबसे पहले आपका जो काम है ना, अगर आप इस मैच में चाहते हो एक अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न करो, तो आपका एक छोटा सा काम है, और वो काम ये कि अगर आप लोगों ने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है Telegram Channel को ज्वाइन करना, क्योंकि देखिए फाइनल जो मेरी टीम होगी ना वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी और जो भी मैच से रिलेटेड अपडेट होंगे आफ्टर टॉस के वो आपको यहीं पे मिलने वाले हैं। तो डिस्क्रिप्शन में भी लिंक अवेलेबल है और कमेंट बॉक्स में भी लिंक अवेलेबल है, जहां से आपका मन करे आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं इस मैच के बारे में। तो हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर बताना चाहूँगा, सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि जब अगली वीडियो आए तो वो आपको मिले। और वुमेन्स आईपीएल के अंदर फ्री गिव अवे भी चल रहा है तो वो भी आप लोग विन कर सकते हो। अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियो तो वो भी आप लोग देख लेना। अब बात करते हैं इस मैच की मेन मेन चीज़ों की। देखिए, नमीबिया ने एक मैच खेला था नेपाल से और उन्होंने नेपाल को हराया, तो पहला मैच नमीबिया भी जीत के आ रही है। और दूसरा मैच जो था वो नेपाल और नीदरलैंड के बीच था और नीदरलैंड ने भी नेपाल को हराया और मैच को जीती। अब ये दोनों टीमें पहला मैच दोनों नेपाल को हरा के आई है और दोनों के बीच ये मैच होगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है ये, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। और दोनों टीमें काफ़ी तगड़ी टीमें भी है। सबसे पहला पॉइंट तो मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूँगा कि ट्राई करना जो इन्वेस्टमेंट है ना वो ज़्यादा ना हो, वो आप नॉर्मल रखना, मतलब ज़्यादा कम भी नहीं बोलूँगा मैं, ना ज़्यादा हाई बोलूँगा, नॉर्मल इन्वेस्टमेंट करना। मैच तो अच्छा है लेकिन उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि ये दोनों टीमें ऐसी है जहाँ पे थोड़ी कंफ्यूजन होगी आपको, आपकी ग्यारह टीम, ग्यारह प्लेयर की टीम बनने के बाद भी कि यार मेरी टीम में अभी भी ये प्लेयर बचा हुआ है जिसको मैं लेना तो चाहता हूँ लेकिन ले नहीं सकता। तो ट्राई करना आपका इन्वेस्टमेंट नॉर्मल हो, और नॉर्मल में भी दो टाइप होते हैं, एक हाई लेवल में एक लो लेवल में, लो लेवल में हो। ठीक है, लाइव मैच फैनकोड पे आएगा। पिच रिपोर्ट कल भी नहीं आई थी तो मुझे उम्मीद आज की भी नहीं है। बाकी ये क्लियर है कि भाई बिल्कुल मतलब विकेट ऐसा है जहां बैट्समैन काफ़ी अच्छा करते हैं और पेसर्स का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्पिनर्स गेम में आएंगे सेकेंड इनिंग में, स्पेशली अगर सामने वाली टीम ने प्रेशर में डाल दिया तो ज़्यादा रन बना के। जैसे नमी मैंने आपको कल भी बोला था कि स्पिनर्स का गेम है नहीं इस वेन्यू पे, लेकिन अगर टीम के अंदर ज़्यादा स्कोर हो जाता है, अभी नीदरलैंड की टीम जीती थी केवल रोलेफ वंडर मार्वे की वजह से, वरना चार ही तो रन बच रहे थे, आराम से जीत गई थी। लेकिन वही है कि प्रेशर आता है, स्पिनर्स पूरा गेम चेंज कर देते हैं। तो मेनली क्या है ना, यहाँ पे आपको एक पॉइंट मैं समझाता हूँ कि पेसर्स का रोल दोनों जगह है, फर्स्ट इनिंग में भी सेकेंड इनिंग में भी, लेकिन स्पिनर्स का रोल आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा सेकेंड इनिंग के अंदर, चाहे वो नमीबिया की टीम हो चाहे वो नीदरलैंड की टीम हो, कोई सी भी टीम हो, जो पहले बॉलिंग करेंगी उनके स्पिनर कम इंपॉर्टेंट और पेसर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, और जो पहले बॉलिंग वो बैटिंग करेगी उनके स्पिनर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पेसर्स थोड़े कम इंपॉर्टेंट, मतलब होंगे तो वो भी, और बैटिंग विकेट ये है, मतलब बैट्समैन के लिए तो यहाँ पे अच्छी खासी हेल्प होगी होगी, ठीक है। सेम वेन्यू पे मैच है, ठीक है, तीसरा टी ट्वेंटी मैच होगा ये, और टीम मोस्ट लाइकली बॉलिंग, देखिए नेपाल की जो टीम है ना वो टॉस जीत के पहले बॉलिंग ली है, क्योंकि उनको पता था कि ये बैटिंग विकेट है, हम चेंज कर लेंगे। हालांकि मैच हारी नेपाल, नेपाल मैच हारी है, क्यों लास्ट की एक मतलब आखिरी ओवर में वो रोले वंडर मार्वे की अच्छी खासी बॉलिंग, वो भी वो कैच आउट हो गया, वरना वो मतलब हारती नहीं। तो मेरे अकॉर्डिंग चाहे कोई सी भी टीम हो, पहले अगर बॉलिंग करती है ना, हाई चांसेस है वो जीतेगी, चाहे फिर वो नीदरलैंड की टीम हो चाहे वो नमीबिया की टीम हो। नीदरलैंड जीत गई लेकिन वो डिजर्व नेपाल करती थी, ठीक है। पिछले मैच में स्पिनर्स ने छः विकेट लिए थे और पेसर्स ने तीन विकेट लिए। नीदरलैंड की टीम की फॉर्म अभी अगर आप देखोगे ना तो पिछले पाँच में से तीन विन है, और नमीबिया पिछले पाँच के पांचों टी ट्वेंटी मैचेस जीत के आ रही है, लेकिन नमीबिया के जो मैचेस है ना वो छोटी छोटी टीमों से होते हैं, तो कोई मैटर रखता नहीं है इनका, ठीक है। नीदरलैंड तो फिर भी भाई बड़े बड़े मैचेस खेलती है, आपको पता ही है। देखिए नीदरलैंड और नेपाल का मैच हुआ था, मैंने आपको बताया ना अभी ये वाला, वही इसी वेन्यू पे मैच था, और उससे पहले नमीबिया और नेपाल का हुआ था। नमीबिया भी जीती और नीदरलैंड भी जीती। देखिए नमीबिया पहले जीती थी बैटिंग करके, फिर भी क्या नाम है आपकी जो टीम ये नेपाल है ना, इन्होंने बॉलिंग ली। क्यों ली? क्योंकि उनको पता था कि ये चेजिंग विकेट है। अब फिर से बैटिंग फर्स्ट जीती, लेकिन फिर भी आप देख लेना टॉस जीतने वाली टीम मोस्ट लाइकली पहले बॉलिंग लेगी, क्योंकि चेजिंग विकेट है। और बाकी टीम का फैसला क्या होता है वो मैं बता भी नहीं सकता हूँ ना। मोस्टली यही होना चाहिए कि देखिए एक बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, बिल्कुल ऐसी चीज़ है जो कोई भी समझा देगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रही होगी। प्लेइंग इलेवन में हम जब कोई टीम जीत जाए तो कोई चांस बनता है चेंजेस का? नहीं बनता है। तो मोस्ट लाइकली सेम लाइनअप होगी। मैक्स ओडाउड मुझे लगा था कि यार ये बॉलिंग करेगा, लेकिन इनकी ओवर जो है ना वो लेविट ने की और लेविट ने शानदार इनिंग भी खेली थी, अच्छी खासी मतलब हिटिंग करके। तो मैक्स ओडवाउड ओपन करेगा लेविट के साथ। साइब्रेंड कम मतलब पता है कैसा प्लेयर है, देखिए कैप्टन तो चलो मत बनाना क्योंकि वहां पे अच्छा प्लेयर अवेलेबल है, लेकिन वीसी के लिए ये ना एक बेहतरीन चॉइस है। बॉलिंग कंफर्म करेगा और बैटिंग में है ना इससे बेस्ट प्लेयर कोई सा भी नहीं है। एक स्कॉट एडवर्ड है, लेकिन भाई जिस तरीके से साइब्रेंड ने मतलब अपने आप को किया है ना इम्प्रूव, कोई नहीं किया है। स्कॉट ये इसको ये क्या नाम है आपकी नीदरलैंड की टीम के अंदर दो ही प्लेयर मुझे सबसे बेस्ट लगते हैं जो जेन्युइनली मैं उनको आराम से आंख बंद करके ले सकता हूँ। उनमें पहला तो स्कॉट एडवर्ड था। एडवर्ड को मैं कभी ड्रॉप नहीं करता हूँ, चाहे इंडिया का मैच होगा ना, एक बार के लिए ऋषभ पंत को ड्रॉप कर दूंगा, लेकिन इनको लूंगा। सेवन फोर में चलता था, आपको पता हो तो मैंने किया भी है। एडवर्ड ने हमेशा परफॉर्मेंस दिखाया है, लेकिन अब उसके बाद कोई प्लेयर आया है जो उससे पहले बन चुका है, वो साइब्रेंड है, उसकी बॉलिंग बैकअप की वजह से। फिर तेजा निदामानुरु, वेस्ले बेरेसी है, फिर नोहो क्रॉस है, रोलेफ वंडर मरवे, आर्यन दत्त, विविन केंगबा और टीम वंडर गुटन। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है टीम के बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। स्मॉल लीग के मस्ट नीडेड प्लेयर्स की अगर हम बात करते हैं ना, क्योंकि ये बैटिंग विकेट है तो देखिए ऊपर के चार प्लेयर तो वैसे इंक्लूड कर लेना। लेविट बॉलिंग बैकअप रहेगा, वरना मैं इनको नहीं लेता, लेकिन बॉलिंग बैकअप रहेगा तो इंपॉर्टेंट है। साइब्रेंड लोगों का कैप्टन वाइस कैप्टन होगा तो ड्रॉप करने की तो आप सोचना ही मत। एडवर्ड एक बहुत ही अच्छा प्लेयर है, मतलब इस टीम से चार प्लेयर तो ये आपको स्मॉल लीग में लेने ही लेने हैं। पांचवें प्लेयर में रोलेफ वंडर मार्वे और छठे प्लेयर में आर्यन दत्त और विविन किंगमा भी नाम आ जाएगा अगर पहले बॉलिंग आती है तो, क्योंकि ये डेथ में आ सकता है। उसके बाद पावर प्ले और डेथ की अगर हम बात करते हैं तो वंडर गुटेन विविन किंगमा के साथ लगभग कंफर्म है पावर प्ले के अंदर आएगा। और डेथ ओवर्स की अगर हम बात करते हैं, देखिए पावर प्ले में ना आर्यन दत्त भी आ सकता है अगर सामने लेफ्ट हैंडेड अवेलेबल है तो, ठीक है। डेथ ओवर्स में अगर हम बात करते हैं वंडर मार्वे के तो चांस बहुत ही कम मान लो। तो पिछले मैच में क्या है, आवर बचा हुआ था और एक रन कम चाहिए थे, एक्सपीरियंस प्लेयर चाहिए था, तब वंडर मार्वे आ गया, वरना डेथ में आना आता नहीं है, मतलब कभी कभी आता भी है लेकिन मतलब मेन डेथ बॉलर नहीं है। Main death bowler Vivin Kingma team Van der Gugten ही है। उसके बाद ऑप्शंस में अगर आप देखोगे बेंच में फ्रेड क्लासेन, शारिज अहमद, विक्रमजीत सिंह, काइले क्लेन, तो हो सकता है क्लासेन को अब मुझे लगा था कि खिलाएंगे लेकिन इन्होंने क्यों नहीं खिलाया समझ से बाहर है। और ये नो क्रॉस का तो कोई काम ही नहीं है, अगर बैटिंग इनको मजबूत करनी है तो आराम से ये विक्रमजीत सिंह को ला सकते हैं, लेकिन थोड़ा हो सकता है इंजर्ड इंजर्ड वगैरह हो तो बता नहीं सकते हैं। देखिए अब यहाँ से हम देखते हैं कि कौन से प्लेयर ऐसे हैं जिन्होंने नमीबिया के अगेंस्ट मैचेस खेले हुए हैं और अच्छे खासे उनके परफॉर्मेंस, और इस वेन्यू का भी परफॉर्मेंस देखेंगे। देखिए मैक्स ओडवाउड ने नमीबिया के अगेंस्ट खेले हैं चार मैच और चारों मैचेस में इनका परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी के बेस पे काफ़ी अच्छा ही है। वेन्यू पे भी इन्होंने मैचेस खेले हुए जिसमें पिछले मैच में नेपाल के अगेंस्ट ये फ्लॉप हो गए थे, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूंगा इनको आप लेना, अच्छे प्लेयर है, मस्ट नीडेड प्लेयर्स में आते हैं। लेविट का पहला मैच होगा अगेंस्ट नमीबिया, वेन्यू पे इन्होंने मैच खेला है, पिछले मैच में इन्होंने चौवन रन की इनिंग खेली। साइब्रेंड ने पहला मैच खेलना है नमीबिया के अगेंस्ट, लेकिन इस वेन्यू पे इन्होंने जो कल वाला मैच था नेपाल का उसमें उनचास रन और दो विकेट। एडवर्ड विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, कंफर्म टीम में आपको रखना है, चारों को रखना है, मैं आपको ये बता दूं चारों को रखना है आपको। उसके बाद यहाँ पे तेजा निदामानुरु है, ये देखिए नीचे भी आएगा और फिर फ्लॉप भी हो जाए, क्योंकि ये मतलब प्लेयर तो अच्छा है लेकिन इतने नीचे बैटिंग करे तो ये तो तभी अच्छा रहे जब आप चारों को उनमें से दो तीन को ड्रॉप, मतलब पावर प्ले में विकेट आप समझ रहे हो कि वो जाएंगे, तब इनका काम हो। मैं मतलब ओवरऑल स्मॉल लीग में तो देखिए इनको बोलूंगा नहीं, मिनी जीएल वगैरह में अगर आप खेलते हो ना तो ट्राई कर सकते हो। सेम वेस्ले ब्रेसी, सेम नोकरस है। वंडर मरवे दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट है, चाहे टीम की पहली बॉलिंग आए चाहे टीम की पहली बैटिंग आए, ठीक है, दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट है। मतलब पांच मस्ट नीडेड प्लेयर हो गए। फिर आर्यन दत्त की अगर हम बात करते हैं, ये भी लगभग मस्ट नीडेड कैटेगरी में आता है, तो छह प्लेयर आप मान लो इस टीम से, ठीक है, पांच वहां से ले लेंगे, बट वहाँ पे भी अच्छे प्लेयर। इसलिए मैंने आपको बोला था कि ये थोड़ा मतलब ऐसा मैच है जहाँ आपकी ग्यारह प्लेयर की टीम बनने के बाद भी आपको ऐसा लगेगा कि यार अभी भी मेरी टीम में ये नहीं है, क्योंकि नमीबिया तो नीदरलैंड से भी अच्छी टीम है प्लेयर्स के मामले में, ठीक है। विविन किंगमा टीम वंडर गुटेन है। देखिए मैं आपको बता दूं, टीम वंडर गुटेन ने मैचेस खेले हुए जिसमें विकेट्स भी निकाले हुए हैं, और किंगमा ने इस वेन्यू पे मैचेस जो खेले उसमें विकेट है, ठीक है। बाकी नमीबिया के अगेंस्ट इनका पहला मैच होगा, और टीम वंडर गुटेन ने जो कल नेपाल वाला मैच था उसके अंदर एक विकेट लिया था चालीस रन देके, वो भी पावर ये डेथ में ले लिया था, ठीक है। क्लासिन की अगर हम बात करते हैं, विकेट टेकर नेचर का बॉलर कंफर्म, मतलब ड्रीम टीम में जो प्लेयर आते हैं ना वो लेवल का प्लेयर है। अब खेलेगा ही नहीं तो क्या करेंगे लेके, प्लेयर बहुत अच्छा है ओवरऑल, अगर खेलता है ना तो मतलब आपको कंफर्म लेना है, और नहीं खेलता है तो फिर हमारे पास प्लेयर और भी अवेलेबल है ना, आराम से छोड़ देंगे। और ये तीन प्लेयर अवेलेबल है। ये पिछले मैच का स्कोर कार्ड है जिसमें सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले प्लेयर लेविट और साइब्रेंट थे, और बॉलिंग में साइब्रेंट ने दो विकेट निकाले, वंडर मार्वे ने दो और टीम वंडर गुटेन ने एक। वंडर मार्वे को केवल विकेट केवल प्रेशर में मिले थे, वरना विकेट मिलते नहीं। वो जो दीपेंद्र सिंह अर्री आउट हुआ था ना, फिर उसके बाद तो रन बनाने थे तो विकेट उसी कंडीशन में मिले, वरना विकेट मिलते नहीं। मैं आपको ये भी बता दूं, चार ओवर में वंडर गुटेन ने चार किए, किंगमा ने चार किए, वंडर ये वंडर मार्वे, टीम वंडर गुटेन, विविन किंगमा, आर्यन दत्त, ठीक है, ये हो गए सोलह, लेविट और साइब्रेंड ने चार मिलके किए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं नमीबिया की, काफ़ी तगड़ी टीम है, और नीदरलैंड से तो मैं आपको बता दूं इनका जो ये मैच होगा ना बहुत ही तगड़े लेवल का होगा। देखिए ओपन करेंगे यहाँ से मिचेल वन लिंगेन, फिर आएंगे मलान क्रूगर, फिर आएंगे जी पियर कोटजी, जेन फ्राइनलिंग, Nicol Loftie Eaton, J J Smuts, J J Smith, Jane Green, Ruben Trumpelmann, Bernard Scholtz, Peter Daniel Belignat और उसके अलावा टेंग तेंगानी लुगोमानी, इनके नाम काफ़ी ही यूनिक मान लो, तो ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है ओवरऑल, ठीक है। और हाँ भाई, यहाँ पे आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, लेफ्टीज की बौछार है, लेफ्टीज की बौछार है। Opener lefty, one down lefty, second down lefty, third down lefty, ये भी लेफ्टी, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि इस मैच में आप साइब्रेंड को वीसी नहीं, आप साइब्रेंड को कैप्टन कर देना।
अब समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि पांच पांच लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन को मोस्ट ऑफ द टाइम जो है ना, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो आउट कर ही देगा, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम एक वो मैचअप होता है, तो साइब्रेंड क्या होगा, इनको आउट करने की हाई पॉसिबिलिटी रखता है। तो प्योर अपन लॉजिक को देखें ना तो साइब्रेंड से बेस्ट कैप्टन कोई नहीं है। या आर्यन दत्त वीसी कर देना, आर्यन दत्त भी तो ऑफ स्पिनर है ना और वो विकेट टेकर भी है, तो वो भी एक अच्छा प्लेयर होगा। लेकिन उसको वीसी ना करो तो ज़्यादा पता है अच्छा क्यों रहेगा, क्योंकि ये टीम इतनी कमजोर भी नहीं है कि वन साइडेड ही हार जाए, यहाँ पे भी अच्छे प्लेयर अवेलेबल है। तो कैप्टन तो साइब्रेंड है, वो तो वैसे भी अच्छा होगा ही, लेकिन वीसी आर्यन दत्त को अगर आप चाहो रिस्क लेके कर सकते हो, फिर नीदरलैंड को विन करवा देना और इसको वन साइडेड हरवा देना। और अगर आप बैलेंस टीम बना रहे हो तो यहाँ पे भी अच्छे प्लेयर अवेलेबल है। उसके बाद रुबेन, ये हो ही गई, ठीक है, लाइनअप हो गई। अब अगर हम बात करते हैं इनके आ, स्कोर कार्ड से पता लगेगा, देखिए कौन मेन बॉलर है, क्योंकि मैं अभी बता दूं जैसे रुबेन है लेकिन ये ओवर ना दे तो वो सीन अभी स्कोर कार्ड में अभी जो आएगा ना मैं आपको समझा दूंगा कौन मेन बॉलर कौन डेथ बॉलर है। देखिए फिर भी पावर प्ले में रुबेन तो कंफर्म आएगा टेंगानी के साथ, और डेथ में दोनों के साथ जेन फ्राइनलिंक आएगा। और बेंच के जो प्लेयर है वो आपके स्क्रीन के सामने। इरास्मस एक बहुत ही अच्छा प्लेयर, लेकिन पिछले मैच में खेला नहीं था तो हो सकता है ना खेले, और खेलेगा तो हम लेंगे भाई। और ये और भी मतलब पांच प्लेयर अवेलेबल है जो अच्छे प्लेयर है, लेकिन खेलेंगे तब लेंगे हम लोग, ठीक है। तो प्लेयरों का रिकॉर्ड देखते हैं। माइकल वन लिंगेन ने नीदरलैंड के अगेंस्ट एक मैच खेला है जिसमें बीस रन है और इस वेन्यू पे भी बीस रन का स्कोर है। मिलान क्रूगर का पहला मैच होगा नीदरलैंड के अगेंस्ट, और इस वेन्यू की अगर हम बात करते हैं फिफ्टी नाइन का स्कोर इन्होंने जो पिछला नेपाल के अगेंस्ट मैच था उसमें इन्होंने किया था। और इनका सबसे अच्छा जो मुझे प्लस पॉइंट लगता है ना वो पता है क्या है, ये एक ऐसा प्लेयर है जो आराम से खेलता है, ऐसा नहीं है कि पहली बॉल से हिटिंग स्टार्ट कर दी, तो मतलब आप ले सकते हो, मतलब आप भरोसे वाला प्लेयर है ये। टीम सेवन फोर की टीम में तो आप आराम से ले सकते हो जहां तीन बैट्समैन चाहिए। जेन पियर कॉर्जी है, देखिए ये प्लेयर हिटिंग वाला प्लेयर है ये, मतलब तेजी के साथ रन बनाने वाला प्लेयर, तो चलेगा तो लेविड जैसे काम भी कर सकता है, चलेगा तो कहीं का नहीं छोड़ेगा, वरना most of the time out हो जाता है। जेन फ्राइनलिंग क्योंकि अब ये इस बैटिंग पोजीशन पे बैटिंग कर रहा है ना, तो आप इसको वीसी कर देना, कैप्टन तो फिक्स है लेकिन वीसी के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन होगा। इनका पिछले मैच में दो विकेट और पांच रन का स्कोर है, और इस इन्होंने जो है ना नमीबिया, ये क्या नाम है आपकी, नीदरलैंड के अगेंस्ट जो मैचेस खेले उसमें भी शानदार परफॉर्मेंस है, तीन दो पाँच और छः विकेट और तियालीस और दो पैंतालीस रन है। फिर निकोल लॉफ्टी ईटन है, पहला इनका जो मतलब नीदरलैंड के अगेंस्ट मैच है ना वो दूसरा होगा, पहले मैच में फ्लॉप रहे थे। निकोल लॉफ्टी ने एक सौ एक रन की इनिंग खेली थी नेपाल के अगेंस्ट इसी वेन्यू पे और दो विकेट भी लिए थे। ज़्यादातर लोगों का जो कैप्टन इस मैच में होगा ना वो यही रहने वाला है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा रिस्क ले लेना, बहुत अच्छा रिस्क है, साइब्रेंड को कैप्टन बना देना। ये भी अच्छा प्लेयर है कि भाई सौ रन बना लिए तो अच्छा ही है ना, तो बट रिस्क ले सकते हो आप, मैं आपको ये कह रहा हूँ, अब लेना नहीं लेना आपकी मर्जी है। जे जे स्मिथ की हम बात करते हैं, पिछले मैच में बॉलिंग की नहीं थी, एक रन है, और नीदरलैंड बॉलिंग की नहीं कि स्कोर कार्ड में आ जाएगा अभी। इनका नीदरलैंड के अगेंस्ट मैचेस में चार विकेट हैं और बीस, अगर देखो 19 इनके, 14 और 5 24 इनके रन है और 4 इनके विकेट है पिछले 4 मैच के अंदर। और वेन्यू पे जो पिछला मैच था उसमें 1 रन है। जेन ग्रीन विकेट कीपिंग में तो कोई अपन को मतलब रखना ही नहीं है, ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है। रूबेन ट्रम्पलामेन पिछले मैच में अगर आप देखोगे ना, इस वेन्यू पे जो हुआ था उसमें 4 विकेट इन्होंने लिए। नीदरलैंड के अगेंस्ट मैच जो खेला उसमें 0 विकेट है। बर्नाल्ड ने अगर हम बात करते हैं 2 विकेट लिए। नीदरलैंड के अगेंस्ट मैचेस इन्होंने भी खेले, इन्होंने भी विकेट लिए। देखिए नेपाल और नीदरलैंड में ना रात दिन का अंतर है। नेपाल की टीम कोलैप्स हो सकती है लेकिन नीदरलैंड उतनी खराब टीम नहीं है, मैं आपको ये बता दूं। तो आप ये तो बिल्कुल मत समझना कि नमीबिया वन साइडेड जीतेगी, टक्कर का मुकाबला होगा ना। मैं ये कह रहा हूँ कि नीदरलैंड वन साइडेड जीतेगी, ये भी तगड़ी टीम है और वो भी तगड़ी टीम है। तो आपको क्या करना है, मतलब बैलेंस कॉम्बिनेशन बनाना है दोनों जगह पे। और ये इनके 2 प्लेयर है, टेंगानी और पीटर। बाकी उसके अलावा ये इनके बेंच के प्लेयर है, जिसमें सबसे बेस्ट प्लेयर इस मैच में ग्राड इरास्मस है, लेकिन खेलेगा तब, और बाकी प्लेयर आपके अवेलेबल है ही। और पिछले मैच के सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले प्लेयर निकोल लॉफ्टी और मलान क्रूगर थे। बॉलिंग में विकेटलेस पीटर थे और टेंगानी थे और बाकी सबको विकेट मिले। निकोल लॉफ्टी ने 2 विकेट लिए, फ्राइनलिंग ने 2 और रूबेन ने 4 और बर्नार्ड ने 2। ये बॉलिंग अटैक भी आ गया। जे जे स्मिथ बॉलिंग नहीं कर रहा तो मतलब आप इसको हटा सकते हो। ये बॉलिंग अटैक पता है इससे क्या होता है, हमें पता लग जाता है कि हाँ भाई कौन कितने ओवर कर रहा है। अब जे जे स्मिथ बॉलिंग नहीं कर रहा है तो कोई काम का ही नहीं है, यहाँ पे तो ये बैटिंग करेगा और बॉलिंग कर नहीं रहा है, आराम से छोड़ सकते हो। वरना ये प्लेयर पता है कैप्टन मटेरियल प्लेयर है ये, लेकिन बॉलिंग अगर करे और वन डाउन आए तो, लेकिन अभी इनको बैटिंग पोजीशन नीचे और बॉलिंग में पहले मेन बॉलर खेल रहे तो चांसेस कम है बॉलिंग के। टीम की बात अगर हम करते हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दी कि फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी। जो भी ऐसे यूजर्स हैं जो अभी भी वीडियो को देख रहे हैं लेकिन टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, फाइनल टीम वहीं आएगी। चलिए फिलहाल के लिए डेमो टीम हम देख लेते हैं और ट्राई करना। देखिए मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, इन्वेस्टमेंट जो है ना मेरा लीग 11 पे रहता है, तो जिसने भी लीग 11 एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है ना, अभी आपने जो मेरा 4 लाख का प्रॉफिट देखा है ना वो लीग 11 ऐप का ही है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है मैंने, डाउनलोड कर लेना। बहुत अच्छा ऐप है, स्पेशली स्मॉल लीग के लिए। मैं खुद ये इन्वेस्ट करता हूँ तो बहुत मतलब अब देखिए मैं ये बिल्कुल फोर्स नहीं कर रहा हूँ, आप चाहो तो कर सकते हो और ना चाहो तो मत करो। बाकी मैं ये जरूर कहूँगा कि ट्राई करना 7-4 में आपका इन्वेस्टमेंट हो, यानी कि उस ऐप पे आप खेलो जहाँ 7 प्लेयर एक टीम से और 4 प्लेयर एक टीम से लिए जाते हो। अगर आप यही सेम टीम Dream11 पे लगाओगे ये रिस्की है, मैं पहले बता दूं, बाकी आपकी मर्जी है। देखिए विकेट कीपिंग में एडवर्ड को लिया हुआ है, मलान क्रूगर एक अदर ऑप्शन है जिनको Dream11 पे आप ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन में आप आओगे, लेविट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर, उसके अलावा यहाँ पे साइब्रेंड बहुत ही शानदार प्लेयर, और तीसरा माइकल वन लिंगेन। यहाँ पे देखिए और कोई प्लेयर अवेलेबल है नहीं, तीजा मानुरू, जे जे स्मिथ बैटिंग के बेस पे मैं लूँगा नहीं, और जैन को भी मैं नहीं लूँगा। तो मतलब जो मैंने 3 प्लेयर लिए हुए वो बेस्ट है, इनको ही लेना है। फिर आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पे जेन निकोल लॉफ्टी, फिर उसके बाद जेन फ्राइनलिंग, फिर उसके बाद आपके यहाँ पे मैक्स और डाउट। फिर आ जाइए आप बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग में आने के बाद रुबेन ट्रम्पलामेन, बर्नार्ड स्कोल, आर्यन दत्त और रोलेफ वंडर मार्वे। मतलब बहुत अच्छी टीम है, मुझे लग नहीं रहा है कि कोई भी प्लेयर यहाँ पे खराब है, कोई भी प्लेयर नहीं है। ड्रीम इलेवन पे खेलते हो तो आप एक काम कर सकते हो, लेविट की जगह मिलान क्रूगर ले सकते हो, बट लेविट का बॉलिंग बैकअप रहेगा तो मैं मना करूंगा, बट फिर भी आपके पास एक ऑप्शन है। कैप्टन देखिए, ज़्यादातर लोग जो कैप्टन बनाएंगे ना वो इसको बनाएंगे, और मैं आपको मना नहीं करूंगा, अगर आप चाहते हो इसको कैप्टन बनाना आप बना सकते हो, मेरी तरफ से बिल्कुल कोई भी आपको रोक टोक नहीं है, आपका मन करे तो बना देना। बाकी अगर मैं अपने कैप्टन की बात करता हूँ तो मेरा कैप्टन है और उसका रीज़न मैंने बता दिया है। और अगर वीसी की अगर मैं बात करता हूँ तो मेरा वीसी जेन फ्राइनलिंक है, दुनिया का कैप्टन ये है जिसको मैं एज ए नॉर्मल प्लेयर ले रहा हूँ। ये मेरी टीम है, बाकी जो भी चेंजेस होंगे मैं टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इन्वेस्टमेंट नॉर्मल करना और, और ट्राई करना सेवन फोर में हो, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ज्वाइन कर लेना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया है तो, और वीडियो को लाइक भी कर देना। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।